Audio Jungle.
कोई व्यक्ति मान लो डायरेक्ट एसी में पैदा हो जाए, एसी का मतलब इस लेवल पे कि उसके घर में एसी लगी हो, अब उसको बाद में ले जाए कोनो पेड़ के नीचे बैठा दो तो का अच्छा लगी, बहुत टेंशन में आ जाएगा, रोने गाने लगेगा, सोचेगा कहाँ पे हमारा तो जीवन बर्बाद हो गया, भगवान को तुरंत गरियाने लगेगा, है कि नहीं? लेकिन जैसे आप कहाँ पैदा हुए, आप छपरा में पैदा हो गए मान लो, अब छपरा में बैठे हो, बाद में सोच रहे हो खपड़ा मिल जाए बहुत सही रहा, है कि नहीं? कुछ दिन बाद पता चला भैया खपड़ा की व्यवस्था हो गई, प्रसन्न हुए कि नहीं हुए? फिर देखे नहीं अब इसके आगे भी कुछ छत अब बनवाना या खपड़ा के बाद छत, तो छत बना ली। कोई पैदा हुआ पैदल एकदम, उसके पास कोई साधन नहीं है, तो कुछ दिन पैदल पैदल जा रहा है, साइकिल मिल जाए प्रसन्न हो जाए एकदम कि अब भाई हमारे पास भी साइकिल है। इसके बाद मोटरसाइकिल खरीदेगा, इसके बाद फिर कार खरीदेगा, बाद में हवाई जहाज में भी बैठ जाएगा। और कोई पहले में जब पैदा हुआ हवाई जहाज में बैठ गया तब तो पैदल नहीं आएगा ना, और पैदल आएगा तो रोने लगेगा। थ्रेशोल्ड जितना कम होगा, ठीक, उतना जीवन के लिए ऑप्शंस हैं। आपके पास अभी क्या है? आप गांव में पैदा हुए, आपके पास तो कुछ चाहिए नहीं भाई। आप मान लो हिंदी में पढ़ो, कोनो एक को पैसा खर्च किया ज्यादा नहीं, जे पहले से पता चला एक लाख रुपया खर्च कर रहे हैं महीना भर साल भर का, ये जैसे सी एम एस उम एस और इस तरीके के लोग क्या हैं, इतने लेते हैं ना। घर वाले आपसे ज़्यादा उम्मीद नहीं करते, सोचे लड़का जात बा पढ़ ली ठीक बा, क्यों ऐसा कोई प्रेशर है क्या आपके ऊपर? बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं होता है कि नहीं नहीं तू जात हो तुमका अब एकदम बना ही बा doctor, ओकरे नीचे तो तुमका हम भगा दिए, वैसा क्यों कही? पढ़ो अपना, मस्त रहो, जैसे भी करो बस, लेकिन आपको ये दिखाना है कि यस I can do, ठीक। और जब ये अपने अंदर पहले आना चाहिए कि मैं तुमसे अलग हूं, मैं कुछ कर सकता हूं, मैं आना अभिमान भी हो सकता है और मैं आना स्वाभिमान भी हो सकता है। अभिमान और स्वाभिमान के बीच में हेयर लाइन डिफरेंस होता है, ठीक। इसलिए बहुत लोगों को अभिमान भी लग सकता है, लेकिन वो आपका स्वाभिमान होना चाहिए। और दुनिया में हर चीज बराबर नहीं होती, ठीक। इसलिए इस बात को समझो, भगवान ने आपको ऐसी जगह पैदा किया कि अच्छा, दुनिया के किसी भी व्यक्ति की बात करो जो बहुत बड़ा हुआ होगा तो उसको देखोगे बहुत छोटे से गया होगा। अब्दुल कलाम आजाद की बात कर लो, पता चला सुबह बेचारे पेपर बांटते थे, छह सात भाई थे, लेकिन वो वहां पे गए, कहाँ पे गए आप समझ सकते हो। कोई भी बड़ा से बड़ा व्यक्ति देखना, जो व्यक्ति नीचे से एकदम जो उसने जीवन देखा वही बहुत बड़ा कुछ कर सकता है, ठीक। और आप ये समझो कि आपने असली जीवन देखा क्योंकि आप गांव में पैदा हुए, गांव में आप जो चीज देख रहे हो।